Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपकी लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट? और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings आपके लिए। अगर आपके रिश्ते में रोमांटिक थर्ड पार्टी है, रोमांटिक थर्ड पार्टी की फीलिंग्स आपके पर्सन के लिए, आपके पर्सन की फीलिंग्स रोमांटिक थर्ड पार्टी के लिए। नियर फ्यूचर इन दोनों के रिश्ते में क्या होगा और नियर फ्यूचर आप दोनों के रिश्ते में क्या होगा ये भी चेक करेंगे। और करंट में आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देखेंगे, इस वक्त आपको करना क्या चाहिए वो भी चेक करेंगे, ठीक है। चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जी एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने, ठीक है। Angels, crystals, bracelet, crystal tree या क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने, सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है, ठीक है। सबसे पहले आपके इस रिश्ते में जो भी रोमांटिक थर्ड पार्टी है, रोमांटिक थर्ड पार्टी इस वक्त आपके पर्सन के लिए क्या फील कर रही है, गाइड करिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स की लव लाइफ में जो भी रोमांटिक थर्ड पार्टी है, इनके पर्सन जिनके भी कांटेक्ट में है करंट में, वो इनके partner के बारे में क्या सोचती है, क्या फीलिंग्स है उनकी इनके partner के लिए। डेथ, ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है इन लोगों का, ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड से गुजर रहे हैं, डेथ विथ रीबर्थ है। जब से आपके पर्सन ने आपको no contact situation में डाला है और जब से ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते में आई है, तब से ये दोनों खुश तो नहीं है। थर्ड पार्टी हमेशा ही अपना दिमाग लगाती रहती है आपके पर्सन को खुश करने के लिए, या तो इनको लगता है कि पता नहीं बहुत ज़्यादा हिम्मत लगानी पड़ती है एक्चुअली आपके partner के साथ, मतलब मैनेज करने में, मैनेज करने में। अगर इन लोगों का शादी हुआ है तो शादीशुदा लाइफ में बहुत ज़्यादा आपके इस रोमांटिक थर्ड पार्टी को स्ट्रगल करना पड़ता है आपके पर्सन के साथ। डेथ मतलब कि बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज को ये लोग फेस करते हैं और कहीं ना कहीं इस थर्ड पार्टी को उम्मीद है आज नहीं लेकिन कल सब कुछ अच्छा होगा। अगर मैं थोड़ा सा सब्र रखती हूँ, अगर मैं थोड़ा सा प्लान बना के चलती हूँ, तो मुझ में तो पेशेंस है ही, मैं पेशेंस भी रख रही हूँ, मुझ में स्ट्रेंथ भी है कि मैं मेरे partner का बिहेवियर जो कि रूड बिहेवियर है, आपके पर्सन इनको सीधे मुंह बात भी नहीं करते हैं, बहुत इग्नोर करते हैं। इवन अगर ये प्यार से बात करें तो भी आपके पर्सन इनको पीछे मुड़कर देखना तो दूर है, मतलब कि गाली गलौज करके इनसे बात किया जाता है थर्ड पार्टी से, भले लड़का है लड़की जो है, और इनको मतलब थर्ड पार्टी को नहीं समझ में आता है कि इनको इनके प्यार के बदले इस तरह से रूड एनर्जीज क्यों दी जा रही है। आपके पर्सन की तरफ से नफरत इनको फील हो रही है और बार बार लग रहा है कि मैंने मतलब मैंने इनसे शादी करके पता नहीं शायद बहुत बड़ी गलती कर दी है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। चांसेस बहुत स्ट्रांग है, थर्ड पार्टी का माइंड डिस्ट्रैक्ट हो रहा है, किसी और थर्ड पर्सन में जाने की थर्ड पार्टी कोशिश कर रही है। आपके पर्सन इनसे प्यार से दो पल बात नहीं करते हैं और इनको ज़रूरत है किसी से बात करने की, किसी को अपनी तकलीफ बताने की, किसी को अपनी इमोशन शेयर करने की।
कोई हो जो इनको सुने, आपके पर्सन तो नहीं सुनते इनकी एक भी बात, तो थर्ड पार्टी का माइंड करंट में डिस्टर्ब होते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसे मैंने बोला, इनको उम्मीद है कि ये नेगेटिव फेज जो इनकी लाइफ में चल रहा है, आज नहीं तो कल, लेकिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। इनको फ्यूचर पे भरोसा है, लेकिन अपने इमोशन से करंट में हंड्रेड परसेंट किसी के साथ शेयर कर रहे हैं और टूटे हुए बहुत ज्यादा है। मतलब कि जिसको भी बात कर रहे हैं, जिससे भी इमोशन शेयर कर रहे हैं, ये अपनी तकलीफ बता रहे हैं, ये अपनी जिंदगी में अगर आपके पर्सन का रोमांटिक थर्ड पार्टी से शादी हो चुका है तो ये अपने मैरिड लाइफ में कैसे डिस्टर्ब है, कैसे इनके पर्सन इनको जो कि भाव नहीं देते हैं, कैसे कैसे इनके पर्सन इनसे प्यार नहीं करते, प्यार से बात नहीं करते, इन लोगों में फिजिकल नहीं होता, ये सारे गम ये थर्ड पार्टी किसी और को बता रहे हैं। अगर ये लड़की है, मतलब कि अगर आपका partner लड़का है, तो इस थर्ड पार्टी का लिटरली कोई तो फायदा उठाने के बारे में सोच रहा है। अब इस थर्ड पार्टी की जिंदगी भी बर्बाद होगी जैसे आपके पर्सन ने आपकी जिंदगी खराब करी है। आपके पर्सन के साथ अब वही हो रहा है, मतलब कि इन्होंने बहुत बड़े कॉन्फिडेंस से आपको छोड़ा और थर्ड पार्टी के साथ रिश्ते में चले गए थे और इन्होंने सोचा था कि सब कुछ आसान हो जाएगा। आपको छोड़कर गए तब से ये लोग सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव एनर्जी से जी रहे हैं। और आपके पर्सन ने जिस तरह से आपकी इमेज खराब करी, आपके कैरेक्टर के ऊपर जो दाग लगाया है, आपकी इमेज के ऊपर जो आपके पर्सन ने दाग लगाया है, आपका दिल इस पर्सन ने तोड़ा है, सेम ये थर्ड पार्टी के साथ भी करंट में हो रहा है और नियर फ्यूचर आपके पर्सन को भी ये पता चल जाएगा और इनका भी दिल टूटेगा जैसे इन्होंने आपका तोड़ा है। ठीक है, ये थर्ड पार्टी को भी करंट में फील हो रहा है कि ऐसा जो इनका बिहेवियर है, अगर कभी इनके partner को पता चलेगा तो पता नहीं उसका रिएक्शन क्या होगा। जजमेंट है यहाँ पे, लेकिन इनको लगता है कि ये करंट में कुछ भी गलत नहीं कर रहे हैं आपके पर्सन को चीट करके। डेथ विद रीबर्थ, मतलब इतनी नेगेटिव एनर्जीज के बाद भी मुझे होप्स तो है कि मेरी जिंदगी में सब अच्छा होगा, मेरा partner मुझसे प्यार करेगा, मुझसे जस्टिस, मेरे साथ जस्टिस होगा, जजमेंट होगा। इस तरह से थर्ड पार्टी की करंट में सोचे आपके partner को लेकर। ठीक है, ओवरऑल अगर क्लियरली देखा जाए तो इनको नहीं पता कि इनकी मैरिड लाइफ जो आपके partner के साथ है ये सही होगी भी कि नहीं। भगवान भरोसे इन्होंने अपने रिश्ते को छोड़ दिया है और ये करंट में आपके partner को चीट कर रहे हैं। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि आपके आपके पर्सन की हो सकती है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं आपके partner की रोमांटिक थर्ड पार्टी के लिए करंट में क्या फीलिंग्स है। गाइड करो यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स के partner की करंट में रोमांटिक थर्ड पार्टी के लिए क्या फीलिंग्स है। मेरे व्यूअर्स के partner की करंट में रोमांटिक थर्ड पार्टी के लिए क्या फीलिंग्स है। मेरे व्यूअर्स के partner की current feelings, यस, टेन ऑफ कप्स के एनर्जीज है। आपके पर्सन को तो मतलब इन दोनों का इन दोनों का अगर शादी हुआ है ना, आपके पर्सन तो करंट एनर्जीज में रोमांटिक थर्ड पार्टी के बिहेवियर को लेकर बहुत ज्यादा, मतलब इनको इस बात का यकीन है कि ये चाहे जो हो जाए, जो इतना एफर्ट्स लगाती है, जो आपके पर्सन के नेगेटिव बिहेवियर के ऊपर भी प्यार ही शो करती है, आपके पर्सन को इस बात का तो यकीन है कि चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन ये इनको छोड़ेगी नहीं, ये इनको डिस्टेंस नहीं देगी, ये इनसे बहुत प्यार करती है और ये इनको कभी मतलब चीट नहीं कर सकती, किसी थर्ड पार्टी में जा नहीं सकती। इस तरह से आपके पर्सन को कंप्लीट यकीन है और कहीं ना कहीं इनका दिल करता है कि अगर वो इतना कर रही तो मुझे भी इसका सपोर्ट करना चाहिए। हो सकता है यहाँ पे बच्चों के एनर्जीज भी हो सकता है कि आपके partner का मतलब ये अगर शादीशुदा है तो इनका शायद बच्चा होने वाला है, अगर नई नई शादी हुई तो इनकी वाइफ प्रेग्नेंट है, या तो आपकी partner लड़की है तो वो प्रेग्नेंट है। करंट में बच्चों से रिलेटेड कुछ तो है जो आपके पर्सन को अभी समझ में आया है और जिसको लेकर आपके पर्सन का बहुत ज्यादा टेंशन बढ़ चुका है। पहले तो मैरिड लाइफ है तो कभी ना कभी तो फिजिकल होता ही है और फिजिकल हुआ है तो अब शायद ये प्रेग्नेंट है, माँ बाप बनने वाले हैं, माँ बाप बनने वाले हैं और आपके पर्सन के अंदर थर्ड पार्टी को लेकर करंट में रिश्ता निभाने की एनर्जीज है लेकिन प्यार की एनर्जीज नहीं है। पता नहीं मैंने क्या सोचकर इसके साथ फिजिकल हो लिया, पता नहीं अब ये बच्चा भी आ रहा है, अब मैं क्या करूं, अब मैं कैसे इन ऑब्स्टेकल से बाहर निकलूं। आपके पर्सन के दिमाग में बहुत ज्यादा नेगेटिविटी है थर्ड पार्टी को लेकर। अगर आपने क्लियरली कार्ड्स देखे होंगे, रोमांटिक थर्ड पार्टी आपके पर्सन को लेकर जितनी पैशनेट है और जितना इस रिश्ते को टिकाने की कोशिश कर रही है, आपके पर्सन इस रिश्ते को उतना ही बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इनको नहीं समझ में आता है कि ये करे क्या, ये तो मुझे नहीं छोड़ेगी लेकिन मुझे तो इसके साथ नहीं रहना है। इनको हार्ट ब्रेक होता है, ये सीधे मुंह बात भी नहीं करते हैं। अगर ये सोते भी है तो आपके पर्सन उनकी उनकी तरफ पीट करके सोते हैं, या अपने प्यार का या अपने प्यार का वेट कर रहे हैं। इनको अपना प्यार चाहिए, मतलब कि इनको आपके पास आना है, आपके साथ रियूनियन करना है। आपके बिना इस पर्सन की जिंदगी में नेगेटिविटी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, नेगेटिव थॉट्स से इस पर्सन को पागल कर दिया है, ठीक है। भले थर्ड पार्टी के साथ है लेकिन इनका ध्यान हमेशा पास्ट में रहता है, अपने पास्ट की लव लाइफ में रहता है, अपने partner के ऊपर मतलब कि आपके ऊपर रहता है। और इनको अभी भी अपने पास्ट का ही अट्रैक्शन है, मतलब अभी भी इनको लगता है कि मुझे मेरा प्यार वापस चाहिए, मुझे मेरे पर्सन के पास ही जाना है, मैं नहीं इसे जिंदगी भर नेगेटिव एनर्जीज में जी सकता और प्यार के लिए तरसते तरसते मर सकता, मुझे प्यार के साथ खुशी के साथ जीना है। लेकिन क्या ये कभी पॉसिबल होगा? आपके पर्सन थर्ड पार्टी को बहुत इग्नोर करेंगे लेकिन फिर भी इनको नहीं समझ में आता है कि नहीं। अभी आप ऐसे समझ लीजिए कि आपके पर्सन दस गालियां देंगे फिर भी थर्ड पार्टी इनको हाँ जी हाँ जी करेंगी, सॉरी बोलेगी, माफ कर दो बोलेगी और फिर से इनको जो कि खाना खा लो, इनकी केयर ही करेगी। आपके पर्सन को थर्ड पार्टी के ऐसे बिहेवियर से बहुत ज्यादा सरदर्द करता है।
इनका दिल पिघलता भी है कि अत्याचार कर रहे हैं उनके ऊपर, इन, इनको ऐसा फील भी होता है, लेकिन फिर भी इनको होता है ना, जब इनको रियलाइज हो जाए कि इनसे बहुत ज़्यादा ही कुछ रूड बिहेवियर हो रहा है तो इनको सॉरी भी बोलते हैं। करंट एनर्जीज में ऐसी कुछ एनर्जीज है। कल रात या पिछले दो तीन दिनों में इन लो-, इन दोनों में किसी बात को लेकर बहुत बड़ा झगड़ा हुआ है और जिसको लेकर आपके पर्सन इनको सॉरी कह रहे हैं, क्योंकि ये अपने आप को जैसे कि अपने आप को ही गलत समझने लगे हैं कि पता नहीं क्यों मेरा ही बिहेवियर बहुत ज़्यादा रूड है, गलत है, क्योंकि गलती उसकी नहीं है, गलती मेरी है। मैं किसी और से प्यार करता था लेकिन फिर भी मैंने इससे शादी करी है, तो इसमें उसकी क्या गलती है और मैं क्यों, क्यों उसे इतनी पनिशमेंट दे रहा हूँ। आपके पर्सन का बहुत सर दर्द कर रहा है, इनको माइग्रेन की प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा, छोटी छोटी बातों पे इनको हेडेक बढ़ रहा है, छोटी छोटी बातों पे इनको स्ट्रेस आता है, छोटी छोटी बातों पे इनको रोना आता है और डिप्रेशन में चले जाते हैं। करंट एनर्जीज में आपके पर्सन के ऊपर थर्ड पार्टी एक बोझ है और इस बोझ को उठाने से आपके पर्सन इनकार करते हैं। अब ये चाहते हैं कि इनको सॉरी बोलकर इस रिश्ते से, जैसे कि इनको क्लियरली बता देना चाहिए कि ये इनको ऐसा प्यार शो करना बंद करें, क्योंकि आपके पर्सन के डिसीजन में कोई फर्क नहीं आने वाला है, ठीक है। इनका दिल करता है इनको ऐसा बताने का, ठीक है। हम देख लेंगे नियर फ्यूचर ऐसा कुछ करेंगे भी क्या ये। गाइड करें यूनिवर्स, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के partner की मेरे व्यूअर्स के लिए क्या फीलिंग्स है, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के partner की मेरे व्यूअर्स के लिए क्या फीलिंग्स है, मेरे व्यूअर्स के लिए current feelings इनके partner की। आपके लिए current feelings की अगर बात करूँ, यस ये पर्सन आपके पास आने का प्लान कर रहे हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, बहुत टाइम हो चुका है आपसे मिले नहीं हैं, आपसे दो पल प्यार से बात भी नहीं करी है और इनके अंदर करंट में स्ट्रेंथ है आपके लिए लड़ने की, आपके लिए अपने घर वालों के सामने स्टैंड लेने की। लेकिन जैसे थर्ड पार्टी को आपके पर्सन नहीं देखते हैं, आपके पर्सन को लगता है कि आप भी इनको अब पीछे मुड़कर नहीं देखोगे, आप इनको वैल्यू नहीं दोगे, आप इनको भाव नहीं दोगे, आप इनको सीधे मुंह बात भी नहीं करोगे। जो आपके पर्सन थर्ड पार्टी के साथ कर रहे हैं वो बिहेवियर आप आपके पर्सन के साथ करोगे। आपके पर्सन को करंट में ये लग रहा है और यही थॉट्स आपके पर्सन को और ज़्यादा पागल कर रहे हैं। इनसे नहीं बर्दाश्त हो रहा आपका रूड बिहेवियर, इनको नहीं समझ में आता है कि आपको कैसे यकीन दिलाए कि इस पर्सन के दिल में, दिमाग में, सबकॉन्शियस माइंड में सिर्फ आप हो, ट्वेंटी फोर सेवन आप ही रहते हो। एक किंग ऑफ कप्स की एनर्जीज है, ये आपको खाते पीते वक्त बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आपको बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट करते हैं और अगर ये प्यार नहीं होता तो फिर ये क्यों आपके लिए इतना पागल होते। ये नहीं, इनको नहीं समझ में आता है कि ये बातें आपको समझाए कैसे। आपका रूड बिहेवियर आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा तकलीफ दे रहा है, रोना बहुत ज़्यादा तकलीफ दे रहा है और डिप्रेशन में आपके पर्सन जा रहे हैं, ठीक है। इनका अभी भी दिल कर रहा है सब कुछ छोड़ छाड़ कर आपके पास भाग कर आने का, बहुत स्पीड, मतलब कि थॉट्स ऐसे है कि अभी के अभी भागना है नेगेटिविटी से। आपके पर्सन की जिंदगी में जैसे मैंने बोला कि बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है करंट में और होप्स के साथ है कि सब कुछ अच्छा होगा, लेकिन अभी दिल करता है कि उस नेगेटिव एनर्जीज को अभी पीछे छोड़कर मैं मेरे प्यार के पास दौड़ा चला जाऊँ।
लेकिन इनको लगता है कि अगर ये बचपना हुआ तो मैंने जल्दबाजी में पहले मेरे पर्सन को छोड़ा है, मैं इस रिश्ते को भी छोड़ दूंगा तो फिर से इसका कुछ बुरा रिजल्ट आएगा। डेथ विथ रीबर्थ आपके लिए भी आया है, लेकिन आपके पर्सन का माइंडसेट क्लियर है, आपके साथ इनको फिर से रीबर्थ करना है। इस नेगेटिव एनर्जीज को जो आप दोनों में चल रहा है इतने टाइम से, जब से आप नो कांटेक्ट में हो, छः सात महीने, दो तीन साल, दस पंद्रह साल, आपके पर्सन उस no contact situation को अब रीबर्थ में कन्वर्ट कर रहे हैं। आपके पर्सन आपके पास आ रहे हैं इस बर्डन से निकल कर, ठीक है। जैसे मैंने बोला, आपके पर्सन इस बर्डन को निकाल कर फेंकना चाहते हैं जो इनके ऊपर है थर्ड पार्टी का, और ये पर्सन आपके साथ रीबर्थ करना चाहते हैं। एम्परर है, इनको आपका बहुत अट्रैक्शन है, लेकिन करंट में इनको आपके अंदर बहुत ईगो दिखाई दे रहा है, लेकिन इनको होप से ये आपको आकर फेस टू फेस मिलकर सब कुछ क्लियर बताने वाले हैं कि आपके इस रिश्ते का ये किस तरह से आपका सपोर्ट करेंगे और किस तरह से थर्ड पार्टी के साथ ब्रेकअप करेंगे, ठीक है। ये आपको मना कर रहेंगे। करंट में इनका फीलिंग्स यही है कि ये पर्सन आपको मना कर इस रिश्ते में फिर से रीबर्थ करना चाहते हैं, ठीक है। तो अब हम देखते हैं ऐसी एनर्जीज में रोमांटिक थर्ड पार्टी और आपके पर्सन के रिश्ते का नियर फ्यूचर क्या हो सकता है। रोमांटिक थर्ड पार्टी और इनके partner के रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है। नियर फ्यूचर की एनर्जीज, यस, जस्टिस के लिए रोमांटिक थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा आपके पर्सन से झगड़ते हुए दिखाई दे रही है, लेकिन आपके पर्सन की एनर्जीज में जैसे मैंने बोला मूव ऑन की एनर्जीज रहेगी, ठीक है। आपके पर्सन कंफ्यूज रहेंगे कि ये क्या करे क्या नहीं करे, लेकिन फाइनली आपके पर्सन इनको क्लियरली बताने वाले हैं, इनका दिल तोड़ने वाले हैं। ये जो टू ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, दोनों को बैलेंस करना मतलब कि आपको और थर्ड पार्टी को, ये आपके पर्सन से नहीं होने वाला है। और फाइनली ये थर्ड पार्टी का दिल तोड़ेंगे, इनको मूव ऑन करने के लिए मजबूर करेंगे। ये जस्टिस जस्टिस करते रहेंगे, लेकिन आपके पर्सन इनके साथ जस्टिस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये खुद के ही साथ जस्टिस नहीं कर पा रहे, तो उनके साथ क्या करेंगे। ये इनको क्लियरली बोलेंगे, इनका भी हार्ट इनका भी हार्ट ब्रेक होगा, थर्ड पार्टी का भी होगा, लेकिन ये कुछ टाइम के लिए होगा और बाद में ये दोनों फिर से अपने अपनी जिंदगी में खुश रहेंगे, ठीक है। इनको लगेगा कि जो मैरिड लाइफ हम जी रहे थे वो तो वैसे भी इन दोनों के लिए भी अच्छी नहीं थी, तो इससे बेटर है कि अभी जो चल रहा है वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो दोनों ही इस नेगेटिव एनर्जी से बाहर निकलकर अपने अपनी ज़िंदगी में खुश रहेंगे फ्यूचर में, ठीक है। तो चांसेस बहुत स्ट्रांग है कि आपके पर्सन थर्ड पार्टी को, जैसे इन्होंने आपको धोखा दिया था, अब थर्ड पार्टी का भी दिल तोड़कर आपके पास आएंगे, ठीक है। तो एनर्जीज तो बहुत ज़्यादा हद तक पॉजिटिव आई है, क्योंकि इनका ब्रेकअप होगा तभी तो आपके पर्सन आपके पास आएंगे। अभी हम देखते हैं गाइड करिए यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स और इनके partner का नियर फ्यूचर क्या हो सकता है। मेरे व्यूअर्स और इनके partner के रिश्ते का नियर फ्यूचर क्या हो सकता है।
मेरे व्यूअर्स और इनके partner के रिश्ते का नियर फ्यूचर क्या हो सकता है? आपके रिश्ते का near future, yes, five four of swords की एनर्जीज है। आपके माइंड में बार बार यही थॉट्स चलेंगे कि आपके पर्सन थर्ड पार्टी के साथ खुश है, ये नहीं आना चाहते आपके साथ और ना ही ये पर्सन आपके पास आने के लिए नहीं इंटरेस्टेड है, इनका प्यार आपके लिए कम हुआ है। आपको ऐसा बार बार लगेगा, लेकिन सडन आपको आपके पर्सन का एक्शन आ जाएगा और आप बहुत ज्यादा खुश हो जाओगे। आपने जो सोचा था और जो नेगेटिविटी आपने अपने अंदर क्रिएट कर कर रखी थी, जो आपका दिल टूटा हुआ था, सडनली आपको भी ये, सडनली आपको लगेगा कि आपके पर्सन आपके दिल पर, आपके जख्मी दिल पर मरहम लगा रहे हैं, आपको खुश कर रहे हैं। जैसे मैंने बोला, ये पर्सन आपको जिस तरह से धोखा देकर चले गए थे, इस पर्सन की स्टॉकिंग एनर्जीज आपके लिए बहुत ज्यादा बढ़ेगी। और फाइनली इस टेन ऑफ वैंड्स, मतलब कि इस बर्डन को, इनकी फैमिली को आपके पर्सन धोखा देकर आपके पास आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आपके साथ जजमेंट होगा, आपके साथ जस्टिस होगा, आपको इस पर्सन का मैसेज रिसीव होगा, कॉल रिसीव होगा, आपको इस पर्सन का एक्शन रिसीव होगा, कॉल, मैसेज या तो फेस टू फेस मिलेंगे, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट इस रिश्ते में इस पर्सन के साथ शादी मिलेगी। अब ये अपने फैमिली बर्डन से बाहर निकलेंगे और इसका मेन रीजन होगा कि इनको आपका बहुत ज्यादा फिजिकल अट्रैक्शन, अभी जैसे तैसे इस पर्सन ने कंट्रोल कर लिया अपने आप को, लेकिन ये फ्यूचर में अपने आप को रोक ही नहीं पाएंगे, ठीक है। तब ये सोचेंगे अपने बारे में, इनको क्या चाहिए और इनको क्या चाहिए, इनको सिर्फ आप चाहिए। तभी अपने फैमिली के बारे में भी नहीं सोचने वाले और ना ही रोमांटिक थर्ड पार्टी के बारे में सोचने वाले हैं। ये पर्सन की स्टॉकिंग एनर्जी आपके लिए बहुत ज्यादा बढ़ेगी फ्यूचर में, ठीक है। फाइनली आपका भले फिजिकल अट्रैक्शन के चलते, जो कि आपको भी पता है, आपके पर्सन का प्यार और फिजिकल अट्रैक्शन में अगर हम कंपेयर करें तो थर्टी परसेंट प्यार है और सेवेंटी परसेंट फिजिकल अट्रैक्शन है, ये आपको भी पता है। लेकिन फिर भी आप इस पर्सन के ऑफर को स्वीकार कर कर इस पर्सन के साथ रिश्ते में जाओगे, क्योंकि आप जैसे चाहते हो आप वैसे ही बातें आपके पर्सन की जबान से सुनोगे, ठीक है। तो सिक्स ऑफ वैंड्स मतलब कि आपका हंड्रेड परसेंट इस रिश्ते में शादी का कमिटमेंट आपको आ रहा है इस पर्सन की तरफ से, ठीक है। तो एनर्जीज तो बहुत पॉजिटिव है। तो ऐसे एनर्जीज में आपको क्या करना चाहिए करंट में, गाइड करिए यूनिवर्स। ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स को करंट में क्या करना चाहिए, ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स को करंट में क्या करना चाहिए, ऐसी एनर्जीज में आपको क्या करना चाहिए। यस, आपको तो कंप्लीशन के लिए रेडी होना है। आपके इस रिश्ते में पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये रिश्ता चाहिए तो आपको इस रूड एनर्जी से बाहर निकलना होगा और आपके पर्सन के साथ जो कि, अ, आपके पर्सन के एक्शन को एक मिरेकल के रूप में स्वीकार करना होगा कि आपने नहीं सोचा था कि ये सब कुछ हो सकता है, लेकिन ये हो रहा है, ये हो गया है। इस बात पे यकीन करो और मिरेकल के रूप में आपके पर्सन के एक्शन को स्वीकार करो, जल्दी एक्शन आएगा आपको इनका, ठीक है। यस, हंड्रेड परसेंट। अगर आपको इस अकेलेपन से निकलना है, आपको भी इनका फिजिकल एडिक्शन बहुत ज्यादा है, ठीक है। अगर आपको भी इस पर्सन का एक्शन जल्दी चाहिए तो मैनिफेस्टेशन टेक्निक को यूज करना होगा, ठीक है। हम चेक कर लेते हैं इनका एक्शन अगर आपको आता है तो कब तक आ सकता है। गाइड करिए यूनिवर्स।
इनके partner की तरफ से इनको एक्शन कब तक आ सकता है, ये जो भी एनर्जीज है मेरे व्यूअर्स कब तक देख पाएंगे? वाओ, देख पाओगे आप। Eight of wands with wheel of fortune. अगले आठ घंटे आठ दिन, बहुत डिले हुआ तो आठ हफ्ते, मतलब कि दो महीने लगेंगे, लेकिन आपके रिश्ते में आ रहा है पॉजिटिव चेंज, शादी का ऑफर आएगा। आप ऐसी ही कुछ बातें सुनोगे आपके पर्सन से जो आपको यकीन दिला देगी कि यस यूनिवर्स होते हैं, भगवान होते हैं और जो भी होता है आपके अच्छे के लिए ही होता है। मतलब कि अगर ये no contact situation बनी भी थी तो आप ही के अच्छे के लिए बनी थी, ताकि आप दोनों को एक दूसरे की वैल्यू पता चले, ठीक है। तो बहुत ज्यादा पॉजिटिव एनर्जी है फ्यूचर में। व्हील ऑफ फॉर्चून मतलब कि आपकी किस्मत आपके साथ है और आप दोनों एक दूसरे के डेस्टिनी में हो, ठीक है। करंट में आपको यही कहा जा रहा है। तो हम एंजल कार्ड से भी देख लेते हैं करंट में एंजल गाइडेंस में क्या आता है। गाइड करो यूनिवर्स। ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स के लिए करंट में एंजल गाइडेंस क्या है, ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स के लिए करंट में एंजल गाइडेंस क्या है। करंट में angel guidance flood extend your light hearted energies to others. Yes, आपको हैप्पी रहने के लिए कहा जा रहा है, अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली के साथ हैप्पी रहो, स्ट्रेस में जीना बंद करो। Give your relationship a chance. आपको इस रिश्ते में आपके पर्सन को एक, एक चांस तो देना ही पड़ेगा। जो भी इस पर्सन ने झूठ बोला होगा या आपको आकर सब कुछ सच बताएंगे और इनके सच को स्वीकार कर कर, इनको माफ कर कर इनसे रियूनियन के लिए आपको रेडी होना है। आपके पर्सन को एक चांस आपको देना है, ठीक है। भले आप दोनों बहुत टाइम से एक दूसरे से बात नहीं करे हो फेस टू फेस या कॉल पे, लेकिन आप दोनों टेलीपैथिकली एक दूसरे से कनेक्टेड हो और आप दोनों को ही एक दूसरे के दिल का हाल पता है। तो आपके पर्सन ना तो कभी आपको भूले और ना ही कभी भूलेंगे। बहुत जल्दी आपके इस रिलेशनशिप में मिरेकल होने वाला है, ठीक है। तो करंट में आपको सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सन को माफ करने की जरूरत है और पास्ट को दिमाग से निकाल दो। ओवर थिंकिंग करोगे तो आप अपने लिए नेगेटिविटी अट्रैक्ट करोगे, तो पास्ट की बातों को सोचना बंद करो। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।